समरावता घटना के बाद हिरासत में चल रहे Naresh Meena की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। चौदह दिन की न्यायिक हिरासत पूरी होने के बाद आज एक बार फिर से Naresh Meena की कोर्ट में पेशी हुई। जिला कारागार से कॉन्फ्रेंस के जरिए Naresh Meena की कोर्ट में पेशी की गई। इसके साथ ही पुलिस द्वारा Naresh Meena को एक बार फिर से न्यायिक अभिरक्षा में लेने में सफलता हासिल कर ली गई है। कोर्ट ने सुनवाई के दौरान Naresh Meena को 28 नवंबर तक न्यायिक अभिरक्षा में भेजने के आदेश दिए हैं। आपको बता दें कि समरावता में 13 नवंबर की रात को जो घटना हुई थी, उसके बाद पुलिस ने Naresh Meena पर चार अलग-अलग धाराओं में मामले दर्ज किए थे, जिसमें से दो धाराओं में पहले उनको कोर्ट में पेश किया गया था, न्यायिक अभिरक्षा ली गई थी, तो वहीं अब अन्य मामलों में एक बार फिर से Naresh Meena को न्यायिक अभिरक्षा में लिया गया है। आपको बता दें कि जब Naresh Meena को कोर्ट में पेश किया जा रहा था, उस दौरान जब मीडिया उनसे बात करना चाह रही थी तो पुलिस ने कड़ी सुरक्षा के बीच उनको मीडिया से बात नहीं करने दी। इसके साथ ही भारी पुलिस बल भी वहां तैनात रहा। आपको बता दें कि पुलिस इस समय पूरी तरीके से Naresh Meena के इतिहास को खंगालने में लगी हुई है। Naresh Meena के खिलाफ 23 मामलों का जो पुलिंदा है वह पुलिस ने तैयार कर लिया है। इसके साथ ही समरावता में हुई घटनाओं में भी चार अलग-अलग धाराओं में Naresh Meena पर मामला दर्ज किया गया है। Naresh Meena की मुश्किलें कम होती हुई नजर नहीं आ रही है। कोर्ट ने उनको 28 नवंबर तक न्यायिक अभिरक्षा में भेजने के आदेश दिए हैं, तो वहीं अब इस पूरे मामले में पुलिस और भी मामलों पर गहनता से जांच कर रही है। इसके साथ ही Naresh Meena पर 23 मामलों की जांच भी पुलिस जुटी हुई है, जिससे लगता है कि अब जल्द ही Naresh Meena जेल से बाहर आते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। तो वहीं Naresh Meena पर लगातार बढ़ती पुलिस का शिकंजे के चलते अब प्रदेश भर के लोगों में Naresh Meena को लेकर सहानुभूति भी व्याप्त होने लगी है। जगह-जगह Naresh Meena की रिहाई की मांग उठ रही है, तो वहीं लोगों ने और उनके समर्थकों ने अब Naresh Meena की रिहाई की मांग को लेकर आंदोलन तक की भी चेतावनी दे डाली है। इसके साथ ही अगर बात की जाए, बीते दिन प्रताप सिंह खाचरियावास ने भी ये कहा था कि Naresh Meena के खिलाफ Bjp सरकार द्वेषपूर्ण कार्रवाई कर रही है और यदि Naresh Meena पर जल्द ही इन कार्रवाई को बंद नहीं किया जाता है तो वह खुद सीएम हाउस का घेराव करेंगे। आप देखते रहिए the Nagari media. मैं हूं ललित वर्मा।